हेलो दोस्तों, आज है 10 नवंबर 2022 और 10 नवंबर 2022 से जितने भी haryana current affair के क्वेश्चन बनते हैं हम सब इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और साथ ही साथ पिछली और पुरानी haryana current affair का रिवीजन करेंगे और हर क्वेश्चन के बारे में इंपॉर्टेंट और एक्स्ट्रा फैक्ट पढ़ेंगे विद हरियाणा जीके और haryana current affair के साथ। और आप इस करंट अफेयर की पीडीएफ फाइल को डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा, उसे ज्वाइन करके वहां से ले सकते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, हरियाणा के किस गांव में धानुका एग्रीटेक अनुसंधान व प्रौद्योगिकी केंद्र का उद्घाटन किया गया है? तो इस केंद्र का उद्घाटन किया गया है ऑप्शन ए सिहोल गांव में। अब पढ़ लेते इसके बारे में। हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने पलवल जिले के गांव सिहोल में धानुका एग्रीटेक अनुसंधान व प्रौद्योगिकी केंद्र का उद्घाटन किया है। अब जिक्र हुआ था केंद्र का या सेंटर का, तो इनसे मिलते जुलते कुछ पॉइंट पढ़ लेते हैं। और इसी के साथ मुख्यमंत्री ने पलवल जिले के गांव देवली में जापान की कंपनी डाइकी एक्सिस के केंद्र का उद्घाटन भी किया था। और चंडीगढ़ में देश का पहला वायुसेना विरासत केंद्र बनाया जाएगा। और कुरुक्षेत्र के रामनगर में देश का पहला एकीकृत मधुमक्खी पालन सेंटर स्थापित किया गया है और यहाँ पर देश की पहली शहद मंडी भी बनाई गई है। नेक्स्ट है, हरियाणा सरकार किस नाम से मिनरल वाटर बनाएगी? तो इसका राइट आंसर होगा option A Saraswati mineral water के नाम से बाजार में इस वाटर को उतारा जाएगा। अब जान लेते हैं, हरियाणा सरकार प्रदेश में सरस्वती के नाम से पैक मिनरल वाटर को लाने की तैयारी में जुट गई है। सरकार ने हरियाणा सरस्वती धरोहर विकास बोर्ड को इसकी जिम्मेवारी सौंपी है। अब हरियाणा सरस्वती धरोहर विकास बोर्ड के बारे में पढ़ लेते हैं। स्थापना थी 2015 में। सरस्वती नदी के अनुसंधान व पुनरुत्थान के लिए हरियाणा सरस्वती धरोहर विकास बोर्ड का गठन किया था। इसके अध्यक्ष है मुख्यमंत्री मनोहर लाल और वर्तमान में इसके उपाध्यक्ष दुमन सिंह किरमच। नेक्स्ट है, हरियाणा के किस गांव में उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ ने अपना पहला दौरा किया है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी गढ़ी साफला में उपराष्ट्रपति ने अपना पहला दौरा किया है। अब जान लेते हैं, उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ ने कहा है कि पद संभालने के बाद आज अपने पहले हरियाणा दौरे की शुरुआत किसानों के मसीहा दीनबंधु सर छोटूराम के गांव गढ़ी सापला से करके वे स्वयं को सौभाग्यशाली मान रहे हैं। अब जिक्र हुआ था उपराष्ट्रपति या राष्ट्रपति का, तो इनसे मिलते जुलते कुछ पॉइंट पढ़ लेते हैं।
राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने स्वप्रेरित आदर्श गांव सुई में 17 नवंबर 2021 को लगभग 25 करोड़ रुपए के विकास कार्यों का उद्घाटन किया था। और हाल ही में हरियाणा की सविता रानी नरवाल को राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू द्वारा नेशनल फ्लोरेंस नाइटिंगेल अवार्ड से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट है, हरियाणा राज्य में कितने हजार रुपए प्रति व्यक्ति टैक्स है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, तो छब्बीस हजार रुपये प्रति व्यक्ति टैक्स है। अब जान लेते इसके बारे में। डिप्टी सीएम दुष्यंत चौटाला ने कहा है कि गोवा दिल्ली को छोड़कर छोटे राज्यों में प्रति व्यक्ति रिसीवर गुड्स में हरियाणा सबसे आगे है और वर्तमान में हरियाणा में टैक्स छब्बीस हजार रुपये प्रति व्यक्ति है। अब जिक्र हुआ था प्रति व्यक्ति का, तो इनसे मिलते जुलते कुछ पॉइंट नोट कर लेते हैं। हरियाणा राज्य के दो हज़ार इक्कीस बाईस में प्रति व्यक्ति आय दो लाख चौहत्तर हजार छः सौ पैंतीस रुपये थी, जो देश के बड़े राज्यों में सर्वाधिक है। और हाल ही में नेशनल सैंपल सर्वे ऑर्गेनाइजेशन के मुताबिक हरियाणा प्रदेश के किसानों की परिवार की मासिक आय बाईस हजार आठ सौ इकतालीस रुपये है, जो पहले चौदह हजार चार सौ चौंतीस रुपये होती थी। नेक्स्ट है, हरियाणा के खिलाड़ी सिंहराज अंदाना ने 25 मीटर पिस्टल मिश्रित स्पर्धा में कौन सा पदक जीता है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, तो स्वर्ण पदक या गोल्ड मेडल जीता है। अब जान लेते हैं, संयुक्त अरब अमीरात में पैरा निशानेबाजी विश्व चैंपियनशिप में राहुल जाखड़, सिंहराज अंदाना और निहाल सिंह ने 25 मीटर मिश्रित स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीता है। अब जिक्र हुआ था निशानेबाजी और सिंहराज अंदाना का, तो इनसे मिलते जुलते कुछ पॉइंट पढ़ लेते हैं। म्यूनिख में हुई हाल ही में पैरा निशानेबाजी विश्व कप में हरियाणा के सिंहराज अंदाना ने दो स्वर्ण पदक जीते थे। और सिंहराज अंदाना फरीदाबाद के तिमांग गांव से बिलोंग करते हैं। इन्होंने टोक्यो पैरालंपिक 2021 के 10 मीटर एयर में कांस्य पदक, 50 मीटर एयर में रजत पदक, दो पदक जीते थे टोक्यो पैरालंपिक में। अब दोस्तों जो भी हमने पढ़ा उसका फटाफट से रिवीजन कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, हरियाणा के किस गांव में धानुका एग्रीटेक अनुसंधान व प्रौद्योगिकी केंद्र का उद्घाटन किया गया है? तो पलवल के सिहोल गांव में। नेक्स्ट है, हरियाणा सरकार किस नाम से मिनरल वाटर बनाएगी? तो सरस्वती मिनरल वाटर के नाम से। नेक्स्ट है, हरियाणा के किस गांव में उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ ने अपना पहला दौरा किया है? तो गढ़ी सांपला में। नेक्स्ट है, हरियाणा राज्य में कितने हजार रुपए प्रति व्यक्ति टैक्स है वर्तमान में? तो छब्बीस हजार रुपये।
नेक्स्ट है, हरियाणा के खिलाड़ी सीरज अंदाना ने 25 मीटर पिस्टल मिश्रित स्पर्धा में कौन सा पदक जीता है? तो गोल्ड मेडल जीता है। लास्ट वीडियो में आपसे क्वेश्चन पूछा था, हरियाणा राज्य को किस क्षेत्र में India agro business best state award 2022 मिला है? तो मिला दोस्तों ऑप्शन ए कृषि क्षेत्र में। और दोस्तों दो या तीन दिन से मैं आपको हरियाणा जी के पिछली हरियाणा करंट अफेयर और साथ ही साथ कल वाली हरियाणा करंट अफेयर का रिवीजन नहीं करवा पा रहा, तो एक दो दिन में दोस्तों वो भी शुरू हो जाएगी। आज के लिए आपका क्वेश्चन है, हरियाणा सरकार ने राज्य में वन एरिया बढ़ाने के लिए किस देश की एजेंसी के साथ समझौता किया है? और हरियाणा में दोस्तों वन एरिया कितना आपको भी कमेंट करना है। और दोस्तों अगर आपको एक या दो साल की हरियाणा करंट अफेयर की पीडीएफ फाइल चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया, वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। और वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक, चैनल सब्सक्राइब और शेयर जरूर कर देना। और वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच।